Welcome to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Poor Relations by Charles Lamb. Charles Lamb का ये जो एसे है, इसके टाइटल को देखकर लगता है कि आज हम Poor Relations को डिस्कस करेंगे। मीन्स कि हमारा जो रिलेशन है किसी दूसरे पर्सन के साथ या फिर हमारी फैमिली का जो रिलेशन होता है किसी दूसरी फैमिली के साथ, मे बी वो पुअर है, इसी वजह से इस एसे को जो टाइटल है वो Poor Relations का मिला है। बट नहीं, Charles Lamb ने इस टाइटल को बहुत ही ट्रिकी वे में यूज़ किया है एंड इसके अंदर जो है वो बहुत ही डिफरेंट जो स्टोरी है वो डिस्कस की है इस एसे में। इस एसे में उन्होंने उन रिलेशंस के बारे में बात की है जो कि इतने रिच नहीं होते हैं। एक रिच class होती है एंड एक पुअर class होती है। उन दोनों का आपस में क्या रिलेशन है आज हम उनको डिस्कस करने वाले हैं। मीन्स कि एक अपर class से बिलोंग करने वाले फैमिली है, उनके रिलेटिव्स हैं जो कि पुअर बैकग्राउंड से जो है वो कनेक्टेड हैं, तो उन दोनों का आपस में क्या कनेक्शन सोसाइटी में होगा एंड वो एक दूसरे के साथ सोसाइटी में किस तरह से अपने रिलेशंस को मेंटेन करके चलते हैं एंड उनके आपस में क्या अप्स एंड डाउन्स आते हैं, उन सभी को इस एसे में जो है वो Charles Lamb ने डिस्कस की। Charles Lamb की बर्थ हुई थी 10 फरवरी 1775 में, इनकी डेथ हुई थी 27 दिसंबर 1834 में। इंग्लिश एसेज थे, पोइट थे, एंटीक्वेरियन थे और इनके जो बेस्ट एसेज हैं वो इलिया के नेम से फेमस थे। इन्होंने जो वो चिल्ड्रन बुक्स भी लिखी थी, टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर, जो कि अपनी सिस्टर के साथ कोलैबोरेशन करके लिखी थी, मैरी लैम्ब जो कि इनकी सिस्टर थी। मैरी लैम्ब की बर्थ होती है 1764 में एंड मैरी लैम्ब की डेथ हुई थी 1847 में। Poor Relations का इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं। Poor Relations Charles Lamb की एसे की कलेक्शन थी दी essays of elia, उस कलेक्शन में से इसको लिया गया है। इस एसे में एक्चुअली जो है वो एक टाइप की सैड कमेंट्री भी है एंड दूसरी साइड पे इसमें जो है वो कॉमिक थिंग्स भी जो है वो डिस्क्राइब की गई हैं। इसमें जो है वो पुअर रिलेटिव्स को जो है वो डिस्क्राइब किया गया है, उनका जो ड्रेडफुल लोड होता है, एक अनस्टेबल फैमिली का जो लोड होता है एक स्टेबल फैमिली पर, उन दोनों के आपस में रिलेशन को डिस्क्राइब किया गया है। फिर Charles Lamb है वो एसे को इस तरह से स्टार्ट करते हैं एक कॉमिक एंड ह्यूमरस वे देकर कि पुअर रिलेटिव्स जो होते हैं उनकी डिफरेंट टाइप्स होती हैं एंड वो डिफरेंट टाइप्स की एम्बेरसमेंट भी होती है कि उनको जो है वो इन्होंने एम्बेरसमेंट का एक टाइटल दिया है जो कि पुअर रिलेटिव्स होते हैं, क्योंकि उनके पास इतने फाइनेंसेस तो होते नहीं हैं कि वो खुद को अफोर्ड कर सके। खुद को अफोर्ड करने का यहाँ पे मीनिंग ये है कि खुद को जो है वो एक स्टेबल लाइफ दे सकें, खुद का जो ड्रेसिंग सेंस है उसको जो है वो बेटर बना सकें एंड ख़ुद का जो लाइफस्टाइल है उसको जो है वो एक स्टेबल पॉइंट पर जो है वो ला सकें। इसीलिए उनको एम्बेरसमेंट कहा गया है क्योंकि उनकी खुद की लाइफ जो है उसमें कोई स्टेबिलिटी तो होती नहीं है एंड वो ऐसी सिचुएशंस क्रिएट कर देते हैं जो कि उनके वेल्दी रिलेशंस होते हैं या फिर जो उनके वेल्दी रिलेटिव्स होते हैं जो रिच होते हैं उनको एम्बेरसमेंट उठानी पड़ती है बहुत सारी सिचुएशन। और रिलेटिव्स होते हैं वो एक टाइप की एनिमी के लिए इंटरटेनमेंट होते हैं एंड एक फ्रेंड के लिए जो है वो अपोलॉजी भी हो सकते हैं। अपोलॉजी किस तरह से? क्योंकि जब कोई पुअर होता है तो उसके पास उतने रिसोर्सेज नहीं होते कि वो अपने फ्रेंड्स के साथ हैंग ऑन कर सके, तो वो हमेशा जो है वो सिर्फ अपोलोजाइज ही करता रहता है कि मेरे जो फाइनेंस है वो मुझे अलाउ नहीं करते हैं कि मैं जो है वो कहीं जा सकूं या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ जो है वो टाइम को स्पेंड कर सकूं। स्पीकर देन जो है वो मेंशन करते हैं फर्स्ट सिचुएशन को जहाँ पर मेल पुअर रिलेटिव जो है वो विजिट करते हैं। अब यहाँ पे हम देखने वाले हैं कि एक पुअर गेस्ट आया है और जो होस्ट है वो थोड़ा सा अपर क्लास से बिलोंग करता है, उसकी जो लाइफ है वो स्टेबल है या फिर उसकी लाइफ में जो है वो इतना फाइनेंस है कि वो एक वेल एस्टेब्लिश्ड या फिर अपना एक अच्छा लाइफस्टाइल जो है वो गुजार रहा है। स्पीकर नरेट करता है कि जब मेल पुअर रिलेटिव विजिट करते हैं अपने किसी रिच रिलेटिव को और रिच रिलेटिव के घर पर ऑलरेडी कोई और गेस्ट आए हों जो कि रिच क्लास से ही बिलोंग करते हों, तो पुअर रिलेटिव के माइंड में जो है ना वो डिफरेंट चीज़ें चल रही होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो वो जो है वो उसकी फेमिलियरिटी होती है जो कि गेस्ट ऑलरेडी होस्ट के घर पर बैठे हैं, एंड सेकेंडली वो उसको ये भी पता होता है कि मेरी जो कंडीशन है वो पुअर है और मैं जो है मुझे एम्बेरसमेंट होगी उनके दरमियान जाने से। तो ये दो डिफरेंट चीज़ें उसके माइंड में ऑलरेडी होती हैं। अब उसको जब ये पता होता है तो या तो वो विजिट ही ना करें, बट अपने पुअर कंडीशन को लेकर उसको अपनी कंडीशन को देख कर भी वो उसको विजिट करता है अपने रिच फैमिली मेम्बर को। एंड खुद पुअर रिलेटिव को तो एम्बेरसमेंट होती ही होती है, जो होस्ट है उसको भी एम्बेरसमेंट होती है। अब पुअर रिलेटिव जब जाते हैं तो वो एक चले जाते हैं, देन जो है जब उनसे कुछ खाने के लिए उनको ऑफर किया जाता है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो है वो निगेट कर देते हैं कि हमें जो है वो नहीं खाना है, बट एक दफ़ा जब वो स्टार्ट होते हैं देन जो है वो एंड होने का नाम नहीं लेता है। ये सारे Charles Lamb के आइडियाज़ हैं। Charles Lamb फर्दर कहते हैं कि देन जो है वो पुअर रिलेटिव को जब कोई बात नहीं आ रही होती तो वो आपके कर्टन्स के बारे में बात करेगा, आपके फर्नीचर के बारे में बात करेगा, प्राइसेस के बारे में बात होगी। इवन कि ये जो सारी गॉसिप्स हैं ये करने वाली नहीं है। अब पुअर रिलेटिव जो है वो एक फर्नीचर की प्राइस जो है वो अपने रिच रिलेटिव से पूछ रहा है, इन दोनों बातों का कोई कंपैरिजन बनता नहीं है। बट पुअर रिलेटिव जो है वो अपने एम्बेरसमेंट का एक भी चांस जो है ना वो यहाँ पे ज़ाया नहीं करता है।
एंड जो होस्ट है उसकी हर चीज़ में जो है ना वो पुअर रिलेटिव इंटरफेयर करता है। बहुत ही एम्बैरेसिंग मोमेंट है ये होस्ट के लिए। Charles Lamb ने यहाँ पे टेक्स्ट में कुछ लाइंस कही हैं। The most irrelevant thing in nature, a haunting conscience, an unwelcome remembrance, a drain on your purse, a stain in your blood and so on. कि ये एक बहुत ही एम्बैरेसिंग चीज़ होती है कि आपके पर्स में फर्स्ट ऑफ ऑल तो इतने पैसे नहीं है कि आप जो है वो अपने रिच रिलेटिव से जो है वो कम्पीट कर सकें। सेकेंडली जो है वो आप अपनी हैबिट से, अपनी मोमेंट से जो है वो ऐसी ऑकवर्ड सिचुएशंस को क्रिएट करते हैं कि आप खुद तो एम्बेरस होते ही होते हैं, अपना जो रिलेटिव है जिसको आप विजिट कर रहे हैं एम्बेरसमेंट बन जाते हैं। इसी कॉमिक स्टाइल को लेकर चलते हुए लैम देन जो है वो फीमेल पुअर रिलेटिव को मेंशन करते हैं। कहते हैं कि मेल पुअर रिलेटिव फिर भी एक फाइन थिंग है, बट जब फीमेल पुअर रिलेटिव विजिट करती हैं वो एक बहुत ही स्ट्रेंज थिंग होती है, क्योंकि एक तो फीमेल जो है वो बहुत ही आउटडेटेड होती हैं। सेकेंडली अगर उनके पास जो है वो इतने फाइनेंस नहीं है या फिर उनकी जो कंडीशन है वो बहुत पुअर है, वो उसको उन्होंने रिवील करना ही करना होता है अपनी टॉक से, अपनी हैबिट से, अपने मैनर्स से। मीन्स के हर चीज़ में जो है वो पॉइंट आउट करना एंड होस्ट की बहुत सारी चीज़ों को जो है वो जाकर पॉइंट आउट करती हैं। ऐसे की जो टोन है वो कॉमिक से ट्रेजिक की तरफ शिफ्ट करती है, जहाँ पर स्पीकर जो बताते हैं कि उनके जो फ्रेंड थे वो पुर्तगाल वार में चले गए थे और वहाँ पे जाने से उनकी डेथ हो गई थी। वो इसीलिए गए थे कि वो अपनी फादर की जो पॉवर्टी है उसको जो है वो इंड्योर नहीं कर सके थे। उनके अंदर इतना पेशेंस नहीं था कि वो अपनी पुअर कंडीशन को जो है वो टॉलरेट कर सके। लैम देन जो है वो कंटिन्यू करते हैं अपने ऐसे को फर्दर और अपने पुअर रिलेशन के बारे में बताते हैं कि पुअर रिलेशन एक अनकंफर्टेबल सब्जेक्ट है, बट इसके साथ comically and half tragically deal करके जो है ना ये एक मैसेज कन्वे किया जाता है सोसाइटी में। फर्दर नरेट करते हैं कि इनके फादर के एक पुअर फ्रेंड थे जो कि इनको विजिट करते थे हर सैटरडे डिनर पे। वो एक जेंटलमैन थे, उनकी ड्रेसिंग बहुत नीट होती थी या फिर एक वेल ड्रेस्ड मैन हम कह सकते हैं वो थे। लैम को लगता था कि ये एक रिच मैन है। अब लैम की जो आंट हैं वो एक दफ़ा उन अंकल की जो है वो इंसल्ट कर देती हैं। अब जब इंसल्ट करती हैं तो वो अंकल टॉलरेट नहीं करते हैं और उसी पॉइंट पे जो है वो आंट को जो है वो बैक आंसर करते हैं और उनको आउटडेटेड कहते हैं। देन जो है वो उस पुअर मैन की जो है वो डेथ हो जाती है। जब उस उनकी डेथ होती है तो भी अपने बिहाइंड जो है वो काफ़ी सारा फाइनेंस छोड़ कर जाते हैं ताकि जो उनकी लास्ट जितनी भी फेस्टिविटीज़ होंगी या फिर जो उनकी नॉर्म्स को फुलफिल किया जाएगा उन सबको कंप्लीट करने के लिए जो है वो उन्हें जो है वो किसी से एक पैनी भी जो है वो ना लेनी पड़े।
इसीलिए जो है वो अपनी सारी डेथ के अरेंजमेंट्स ऑलरेडी कर कर गए थे। मीन्स कि उन्होंने अपनी डिग्निटी के साथ अपनी डेथ को जो है वो एक्सेप्ट किया। एंड Poor Relations इस नोट पे ख़त्म करते हैं कि Poor Relations में भी रिस्पेक्ट एंड सेल्फ इस्टीम होती है, बट सभी Poor Relations में सेल्फ इस्टीम एंड रिस्पेक्ट जो है वो नहीं होती है। यहाँ पर जो ये एसे है वो ख़त्म होता है। इस एसे में एक पॉजिटिव एस्पेक्ट भी है एंड एक नेगेटिव एस्पेक्ट भी है। हमें सबसे पहले पॉजिटिवली अगर हम सोचें तो हमें जो है वो इक्वालिटी के साथ सबको लेकर चलना चाहिए। बट अगर हम एटलीस्ट पुअर हैं, मीन्स के अगर बाय नेचर हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो वर्क नहीं कर रहे हैं, तो अगर हमें चाहिए कि उन रिसोर्सेज को छोड़कर हम एटलीस्ट अपने मैनर्स पर तो काम कर लें। अगर हम अपने किसी रिच फैमिली मेम्बर को विजिट कर रहे हैं, वहाँ पर अपने मैनर्स के साथ बिहेव करें ताकि उसको लगे कि आप जो हैं वो एक पुअर class से बिलोंग करते ही नहीं हैं। आप वेल ड्रेस्ड होकर जाएं, आप वहाँ पे जो है वो एक वेल मैनर्ड पर्सनैलिटी के तौर पर जाएं, तो कभी भी जो है वो आप किसी के लिए एम्बेरसमेंट नहीं बन सकते हैं। ना ही आप खुद एम्बेरस होंगे, ना ही आपका होस्ट आपसे कभी जो है वो एम्बेरस होगा। तो लिटरेचर के अंदर यही क्वालिटी है कि वो हमें जो है वो डिफरेंट थीम से इंट्रोड्यूस करवाता है एंड उन्हीं थीम्स को हम ऑब्जर्व करते हैं, क्रिटिक करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं और एंड लर्न भी करते हैं। आई होप कि ये एसे जो है वो आपको समझ आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.